अभी मैं आपको WhatsApp के 5 interesting, amazing feature की बारे में बताने वाला हूँ जिसके बारे में कुछ लोग तो जानते हैं लेकिन बहुत सारे ऐसे users हैं जो daily life में WhatsApp का इस्तमाल तो करते हैं बट इन सारे features को use करना नहीं जानते जबकि हर एक WhatsApp users को ये सारे के सारे features की use करना चाहिए काफी interesting है, मज़ा आएगा use करने में तो इस वीडियो को end देखीगा, इस वीडियो में आपको one by one करके 5 features के बारे में पूरी detail में जानकाड़ी देने वाला हूँ वीडियो काफी ज़्यादा informative और interesting होने वाली है, like और share कर देजीगा और अगर आप इसी तरह का content देखना पसंद करते हैं, तो चैनल को subscribe करके, notification bell को जरूर दबा दीजीगा, तो चलिए, शुरू करते हैं बात करें WhatsApp के first trick की, यह trick उनके लिए काफी ज़्यादा जवरदर्थ है, important है, जो WhatsApp group में join हो रखे हैं, या फिर WhatsApp group create कर रखे हैं कई बार आपने notice किया होगा, आप जब भी WhatsApp group में कोई भी message send करते हैं, तो अगला बंदा आपका message पर लेता है, for example, इस message को जैसे कि आपने send किया, hello कैसे है, ठीक है, तो यहाँ पर आप message तो send कर देते हैं, और send करने के बाद message चला भी जाता है कुछी स्थरीके से, लेकिन message को पढ़ करके, कोई भी users आपको reply group में नहीं करता है, वैसे मैं आपको पता ही नहीं चलता है, किस-किस ने मेरा message पढ़ा है, तो अगर आप check करना चाहते हैं, मैंने message भीजा है, उस message को किस-किस ने पढ़ा है, तो simple आप उस message पर tap and hold कीजिएगा, ठीक है, विश्की बाद 3 dot पर आपको click करना है, और यहाँ पर आपको info का option दिख जाएगा, सबसे उपड़ी info, इस पर आपको click करना है, और यहाँ पर आपको दिख जाएगा, कि किस-किस ने message पढ़ा है, जैसे कि देखिए, आपको अभी दिख रहा होगा, ठीक है, और भी कोई message पढ़ते हैं, तो यहाँ पर आपको tick जाएगा, और green करका, sorry, blue करका आपको tick लगा हुआ दिख जाएगा, तो इस तरीके से आपको पता चल जाएगा, कि आपका message ग्रूप में किस-किस बंदे ने, किस-किस users ने पढ़ा है, पात करें next trick की, यह trick उनके लिए काफी ज़्यादा important है, जो WhatsApp पर कि प्राइबेटली चैट करना चाहते हैं, यानि कि बात करना चाहते हैं, किसी को दिखाना नहीं चाहते हैं, कि मैं इस लड़की से या फिर इस लड़की से बात भी करता हूँ, उनके लिए यह feature काफी जबरदस्त है, अगर आप किसी भी particular चैट में लॉक लगना चाहते हैं, तो अब आप लग लगा सकते हैं, और उसे हाइड भी कर सकते हैं, सिम्पल आपको करना क्या है, वाटस्ताप को ओपेंड कर लेना है, ओपेंड करने के बाद, अब यहां पर जिस भी person को आप लॉक करना चाहते हैं, यानि कि जिस भी particular चैट को लॉक करना चाहते हैं, सिम्प के बाद इस button को आपको on कर दिना है कुछ इस तरीके से और fingerprint add कर दिना है बस इतना ही करना है उसके बाद अब आप व्यू वाले option पर क्लिक करके locked वाले section में देख सकते हैं किस person को आपने lock कर रखा है अब देखे माल लीजे आपने lock कर दिया ठीक है ना lock करने के बाद अब आप उस person से बात करना चाहते हैं जो कि अब आपको यहाँ पर दिखेगा नहीं वह person जिसको आपने lock किया है hide भी हो जाएगा और lock भी हो जाएगा ठीक है ना तो अब अगर आप उससे बात करना चाहते हैं तो कैसे बात करेंगे simple आपको whatsapp open करना है और थोरा सा नीचे की और slide करना है कुछ इस तरीके से तो उपर में आपको locked chat का option दिख जाएगा इस पर click करना है तो इसके बाद आपको अपना finger add करना है कुछ इस तरीके से और जैसे ही आप add करेंगे तो locked chat वाले section में जिसको भी आपने add कर रखा होगा यानि कि lock कर रखा होगा आपको दिख जाएगा और इस पर आप click करके अब आप इससे chat कर सकते हैं तो इस तरीके से आप किसी भी particular person को particular chat को whatsapp में lock कर सकते हैं और hide कर सकते हैं अब बात करें next trick की यह trick भी काफी important है और आपके daily life में whatsapp यूज करने के दौरान काफी काम आएगी ठीक है न कैसे मैं आपको clear कर देता हूँ कई बाट क्या होता है हम लोग किसी को message भीजते हैं ठीक है न तो जैसे कि मान लेजिए आप message भीज रहें कैसे हैं और यहां से message तो आपने भेज दिया कैसे हैं लेकिन by mistake आपसे wrong message send हो गया जैसे कि या तो spelling wrong हो गया या फिर message कुछ और भेजने का था और भेज आपने कुछ और दिया ठीक है तो पहले क्या होता था message भेजने के बाद आप उस message को delete for everyone कर देते थे लेकिन अब आपको ऐसा नहीं करना है ठीक है ना अब माल लेजिए अगर कोई message आप से गलती से चला गया है कोई wrong message तो जैसे कि माल लेजिए आपने भेजा ठीक हो ना तो यहां पर ठीक हो ना या फिर कुछ और आपने message भेजा और वह message गलत चला गया तो उस message को अब edit कर सकते हैं कुछ इस तरीके से simple इस पर tap and hold करना है उस message बर जो wrong चला गया है उसके बाद three dot पर आपको click करना है और यहीं पर आपको edit करने का option दिख जाएगा इस पर आपको click करना है और देखके यहां से आप उस message को delete कर सकते हो या पर edit वगया कर सकते हैं ठ जबरदर्स्त feature था हड़ी की users को काफी ज्यादा काम में आएगा अब next जो trick है वो भी काफी ज्यादा important है उनके लिए जो WhatsApp group में join कर रखें ठीक है कैसे मैं आपको बता देता हूं देखिए अगर आप चाहते हैं WhatsApp group में किसी से भी privately chat करना बात करना तो आप कर सकते हैं चैसे क आपको clear कर लेता हूं for example कोई message में select कर लेता हूं कि माल लेजिए किसी भी person से आप privately WhatsApp group में chat करना चाहते हैं ताकि और कोई person उस message को read ना कर पाए देखना पाए तो आप simple message पर tap and hold कीजेगा कुछ इस तरीके से जिनसे भी आप privately chat करना चाहते हैं जैसा कि देखिए मैं इस message को select कर लेता हूं मान लेजिए आप इस person से आपको privately बात करना है यानि कि group में हैं बट आप उनसे privately बात करना चाहते हैं ताकि group में जितने भी और user से वह आपका message read ना कर पाए तो simple आप उस message को tap and hold कर दीजीगा और उसके बाद three dot पर आपको click करना है तो इसके बाद reply privately का option दिख users read नहीं कर पाएगा देख नहीं पाएगा ठीक है ना तो इस तरीके से आप privately बात कर सकते हैं ग्रूप में रहकर के भी तो यह feature हर एक group users के लिए काफी जवरदस्त है वैसे आप लोग comment करके बताएगा आपके लिए feature कैसा रहेगा next feature की बात करें तो यह उनके लिए काफी ज उससे चैट कर पाऊं तो अब आप आसानी पुरुवक कर सकते हैं किसी एप का इस्तमाल करते हैं किसी website का इस्तमाल करते हैं ठीक है नबीना नमबर सेव की चैट करने के लिए लेकिन मैं आपको एक अलग तरीका बताने वाला हूं सिंपल आपको करने क्या है WhatsApp को आपेंड कर लेना है आपेंड करने की बाद यहाँ पर आपको बैक आजाना है और इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है ठीक है यहाँ पर आपका नमबर दिख जाएगा इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप उनका नमबर कीजिए एक बार ऐसे करके और यहां पर देखिए चैट वीद का ओप्सन आ जाएगा इस पर आप क्लिक कीजिए और डारेक्ट आप इनसे चैट कर सकते हैं वैसे यह नंबर मैंने सेव कर रखा है लेकिन अगर आपने सेव नहीं भी कर रखा होगा तो भी कोई दिकत नहीं है आप यहां से मैसेज कर पाएंगे बिना नंबर सेव किये तो यह ट्रिक भी काफी इंपोर्टेंट है हर एक वाट्सेप यूजर्स के लिए अब नेश्ट जो ट्रिक है वो लास्ट लेकिन काफी इंपोर्टेंट है अगर आप चाहते हैं किसी दूसरी मुबाईल फोन का वाट्सेप अपनी मुबाईल Tucson में एकसेश करना यूज करना और आपके ही पास कोई दूसरा मुबाईल फोन है और उसमें दूवाट्सेप यूज कर रहे हैं उस वाट्सेप दिख जाएगा Linked Devices तो आपको Linked Devices पर क्लिक करना है और Linked Devices पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद Use Mobile Data पर आपको क्लिक करना है Fingerprint से Unlock कर लिना है और उसके बाद OK कर दिना है OK करने की बाद Camera Open हो जाएगा और QR Code को आपको Scan कर लिना है ख्याना कोशिश तरीके से आप QR Code को recommend कीजाए गा तो यहां पर login किया जाएगा कोशिश तरीके से और देहां पर सारगा वाट्सेप आपके सामने आ जाएयगा आप देख सकते हैं, यहां पर आपके सामने पूरा WhatsApp आजागा कुछ इस तरीके से, उसके बाद यहां पर, देखी मैं आपको back करके दिखाता हूँ, यहां पर जो भी चैट है, वो सारे के सारे चैट यहां पर भी दिख चाएंगे, profile photo भी आपको सेम दिख चाएगा, और यहां से आप किसी भी WhatsApp चैट को अपने mobile phone में access कर सकते हैं, WhatsApp account को अपने mobile phone में access कर सकते हैं, यह आपको तब ज़्यादा कम में आएगा, जब आप चाहते हैं किसी भी WhatsApp account को अपने device, दूरसे device में use करना, तो आप यहां से कर पाएंगे, और दोनों mobile से आप message कर पाएंगे, ऐसा नही काफी जबरतर्स ट्रिक है, आपको काफी काम आएगा, कभी न कभी तो इसको भी आप जरूर्ड फॉलो कीजेगा, तो यह सारे के सारे ट्रिक मुझे काफी important लगे हरे की users के लिए, आप लोग comment करके बताएगा कि इन में से कौन सा feature आपके लिए काफी ज़्यादा important था, मु इस वीडियो को देखने के बाद किसी भी प्रकार का मन में सवाल, doubt, confusion रह गया हो, तो आप मुझे नीची comment box में अपना सवाल रख सकते हैं